जय हिंद, स्वागत है आपका हमारे चैनल the Apron में। तो आज हम बात करने वाले हैं vertical motion की, या फिर इसी को हम top of the tower case कहते हैं, या फिर हम इसको motion under gravity कहते हैं। जैसे कि कोई किसी बॉल को हम यहाँ से ड्रॉप करें या फिर यहाँ से हम इसको उछालें, तो ये सब जितने केस होते हैं इसको वर्टिकल केस कहते हैं। ठीक, तो अब हम कुछ टर्म जान लेते हैं जो हमने हॉरिजॉन्टल केस में यूज किया था और वर्टिकल केस में यूज किया था। तो हॉरिजॉन्टल मोशन को कहते हैं हम क्षैतिज गति और वर्टिकल को कहते हैं हम ऊर्ध्वाधर गति। ठीक, तो इसमें हम इनिशियल वेलोसिटी को u मानते थे, तो यहाँ भी इनिशियल वेलोसिटी को हम u ही लेंगे। और यहाँ पे हम फाइनल वेलोसिटी को v लेते थे, तो यहाँ पे भी हम फाइनल वेलोसिटी को v ही मानेंगे। अब जो डिफरेंस है वो किसमें आता है, यहाँ पे हम डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट h लेते थे, यहाँ पे हम उसको हाइट कैपिटल H मानेंगे। ठीक, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो दूरी है ना वो हाइट के टर्म में है, तो ये इस टावर की जितनी भी दूरी है इसको हम h से रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, और यहाँ पे हम एक्सेलरेशन को a मानते थे, यहाँ पे हम एक्सेलरेशन को g मानेंगे। और, अ, बस बाकी टाइम यहाँ पे t होता है और टाइम यहाँ पे भी t होगा, बट हमें ध्यान रहेगा ये जो g लेना है ना, अगर हम नीचे से ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं, यानी कि अगर हमारा मोशन ऊपर है तो हम माइनस जी लेंगे। अगर हम यहाँ ऊपर से नीचे की तरफ आ रहे हैं, अगर हमारा मोशन नीचे की तरफ है, डाउनवर्ड है, तो इसको हम प्लस जी लेंगे। ध्यान रखना, अगर अपवर्ड मोशन है तो माइनस जी, अगेंस्ट ग्रेविटी है तो माइनस। जैसे कहा जाता है ना कि तुम मेरे अगेंस्ट हो, तो अगेंस्ट मतलब होता है कि अपोजिट यानी उल्टे हो, और अंडर ग्रेविटी मतलब डायरेक्शन में ग्रेविटी की, ग्रेविटी नीचे लगती है तो हमारा क्या हो जाएगा, प्लस जी हो जाएगा। ठीक है, अब हम लॉ ऑफ मोशन जान लेते हैं। लॉ ऑफ मोशन को हम दो कंडीशन में बांट लेंगे या डिवाइड कर लेंगे। कब? जब इनिशियल वेलोसिटी जीरो ना हो, यानी, और जब इनिशियल वेलोसिटी जीरो हो, यानी कि हम इसको यहाँ से ड्रॉप कर दें, या फिर ये दूसरा केस, या फिर हम इसको यहाँ से इसे नीचे फेंकें, ये दो केस है। इस केस में जो फर्स्ट वो आता है इक्वेशन क्या आता है, v बराबर u plus A T आ जाता है। यहाँ पे a की जगह पे क्या याद रखना है, g याद रखना है। और यहाँ पे होता है s बराबर u t plus half A T square, but यहाँ क्या हो जाएगा, h बराबर u t plus minus half G T square. Plus minus इसको ध्यान है ना, ऊपर जाएंगे तो माइनस, नीचे आएंगे तो प्लस। और तीसरा हो जाता है we square बराबर u square plus minus two G H, यहाँ पे s की जगह h लेना है। ठीक है, और बाकी वो तो जानते ही हो कि h बराबर हो जाता है u plus v by two into T. ठीक, ये, ये वाला केस हो गया। अब दूसरा केस क्या हो गया कि जब हम इसको ड्रॉप कर रहे हैं या फिर फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। ठीक, तो इसको क्या करेंगे कि यू जीरो है तो क्या हो जाएगा, v बराबर g इंटू टी। और यहाँ से देख लेंगे अगर u जीरो है तो ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, तो h बराबर क्या हो जाएगा, जी टी स्क्वायर। अरे सॉरी, यहाँ पे u t plus half g t square, यहाँ हाफ लिखना भूल गए थे, तो क्या हो जाएगा हाफ जी टी स्क्वायर। तो यहाँ से हम अगर ये तो हाइट आ जाएगा, अगर हम इसको इधर ले जाएं तो क्या आ जाएगा टू एच बाई जी बराबर टी स्क्वायर। तो इसको हम टी अंडर रूट को इधर ले आएंगे तो क्या हो जाएगा under root two H by G बराबर टी। तो ये हमारा टाइम ऑफ फ्लाइट का फार्मूला आ जाता है, यानी कि जब यहाँ से हम इस चीज़ को ड्रॉप करेंगे तो नीचे पहुंचने में कितना समय लगेगा, ये हमारा आ जाता है under root two H by G आ जाता है। ठीक, तो हम इसको दूसरे वाले फार्मूले को ऐसे लिख सकते हैं कि टी बराबर under root two H by G, ये दूसरे को हम लिखते हैं। और तीसरा हमारा क्या हो जाएगा, तीसरा है वी स्क्वायर बराबर U square plus two G H. ठीक, तो यू तो जीरो है तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, वी स्क्वायर बराबर टू जी एच। अब हम इसको इधर ले जा सकते हैं ये टू और जी को, तो एच बराबर क्या हो जाएगा V square by two G H. ठीक, तो अब इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ना, अब इसको हम ट्रांसफर कर देंगे, क्या हो जाएगा, एच बराबर यू स्क्वायर या V square by two G H, ये हमारा तीन फार्मूला आ जाएगा। तो ये दोनों फार्मूले जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं। क्या इंपॉर्टेंट है, जब हम फाइनल वेलोसिटी अगर जीरो, इनिशियल वेलोसिटी जीरो हो जाती है तो टाइम ऑफ फ्लाइट का फार्मूला है, ये मैक्सिमम हाइट एच का फार्मूला है। और जब हम किसी बॉडी को ड्रॉप करते हैं ना, मान लीजिए हम यहाँ से ड्रॉप किए हैं तो वो उसका यहाँ से यहाँ तक फर्स्ट सेकंड की दूरी हो गई। ठीक, अब यहाँ से यहाँ से सेकंड की, और फिर यहाँ से यहाँ थर्ड सेकंड की, और यहाँ से यहाँ तक फोर्थ सेकंड की। तो ये जो दूरी का जो रेशियो होता है ना, इसको हम एक्स वन मान लें, इसको एक्स टू मान लें, इसको एक्स थ्री मान लें और इसको एक्स फोर मान लें। तो जो X one is to X two into X three into X four का जो रेशियो आता है ना, ये आपको याद रखना है। अब एग्जाम में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आते हैं। अगर फर्स्ट में वन चला है तो अगले वन में थ्री चलेगा, कितना चलेगा, अगर इसमें, इसमें एक मीटर चला है तो इसमें थ्री मीटर चलेगा, और फिर इस वाले टुकड़े में फाइव मीटर चलेगा, कितना मीटर, फाइव मीटर, और इस वाले में कितना चलेगा, सेवन मीटर। यानी कि ये टुकड़े टुकड़े में कितना, एक मीटर, तीन मीटर, पाँच मीटर और सात मीटर। अगर आपसे बोल दिया जाए कि वो चार सेकंड में कितना चलेगा, तो पहला सेकंड और दूसरा से, दो, सॉरी, दो सेकंड में, तो पहला और दूसरा जोड़ लेंगे कितना हो जाएगा, चार मीटर। अगर मान लो बोल दिया जाए कि तीन सेकंड में कितना चलेगा, तो तीन सेकंड में कितना जोड़ लोगे, पहला, ती-, दूसरा और तीसरा, तो कितना हो जाएगा, पाँच तीन आठ एक नौ मीटर चलेगा। और अगर आपसे पूछ लीजिए कि चार सेकंड में कितना चलेगा, कितने में, चार सेकंड में, तो चारों जोड़ लेंगे कितना, सात पाँच बारह तीन पंद्रह एक सोलह मीटर। तो बस ये रेशियो होता है one is to three is to five into seven into nine, ऐसे ही हमारा रेशियो आता जाता है। अब हम क्वेश्चन लगाने से पहले थोड़ा एक ट्रिक जान लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमने एक बॉल है, इसको यहाँ पे यू वेलोसिटी से फेंका है, तो यू वेलोसिटी से ऊपर जाते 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 मान लीजिए यहाँ तक गई, कहाँ तक, यहाँ तक, कितने, चार सेकंड में, ठीक। अब उसके बाद ये वापस आने लगी, तो हम वापस आने कंडीशन को हम यहाँ से इसको ऐसे दिखा सकते हैं, ठीक है। तो ये मान लीजिए पहले सेकंड में जो दूरी मान लो एक्स तय की होगी, कितनी, एक्स वन मान लेते हैं, और दूसरे सेकंड में हम एक्स टू मान लेते हैं, तीसरे में एक्स थ्री मान लेते हैं, और चौथे को हम एक्स फोर मान लेते हैं, ठीक। तो और जब यहाँ से यहाँ तक पहुंचा तो यहाँ पे इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो। अगर जीरो होगी तभी तो यहाँ से यहाँ तक वापस आएगी। तो हम दूसरा कंडीशन इसको वही वेलोसिटी उसी समय पे हम इसको मान सकते हैं कि हमने इसको यहाँ से ड्रॉप किया है, तो जो ड्रॉप किया है हम इसको वाई मान लेते हैं, मान लीजिए वाई मान लेते हैं, हम इसको वाई वन मान लिए, इसको वाई टू मान लिए, इसको वाई थ्री मान लिए और इसको वाई फोर मान लिए। तो इसमें बहुत एक अजीब सा कोइंसिडेंस होता है। क्या होता है कि जब हम नीचे से फे-, ऊपर फेंकेंगे कि जो, जो ये जो आखिरी समय है, यानी कि ये तीसरे से चौथे का, और ये जो हम ड्रॉप करते हैं पहले से दूसरे का, इन दोनों का जो डिस्टेंस आता है ना बराबर आता है। यानी कि जो हो जाएगा इसका कि, अ, एक्स फोर, क्या एक्स फोर जो बराबर आएगा वाई वन के, और एक्स थ्री जो बराबर आएगा वो वाई टू के आएगा, और एक्स टू जो आएगा ये वाई थ्री के आएगा। किसके बराबर आएगा, यानी ये जो है और ये जो है, और ये एक्स फोर आएगा, ये, अ, sorry, x one, x one जो आएगा वो वाई फोर के बराबर आएगा। यानी कि यहाँ से जो हमारा पहला सेकंड है ये इसका लास्ट सेकंड की दूरी बराबर होगी, ये इसका जो दूसरा होगा ये ऊपर से इसका होगा, ऐसे ये दूरी बराबर होगी, ठीक है। अब हम क्वेश्चन कर लेते हैं कि if a ball is projected vertically upward, यानी कि बॉल को ऊपर फेंका जा रहा है, कहाँ से, ग्राउंड से, यहाँ से ऊपर फेंका जा रहा है ऊपर की तरफ, यहाँ से तो ऊपर फेंकेगा नहीं, ठीक। With a velocity of 20 metre per second, यानी इसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, 20 मीटर पर सेकंड, ठीक। Find the position of the ball after 3 second of motion. Position का मतलब पूछ रहा है कि इसकी हाइट पूछ रहा है कि ये कितनी दूरी पे है, जब 3 सेकंड बाद ये बॉल कहाँ पर पाई जाएगी, ठीक। तो अब याद करिए कि किस वाले फार्मूले में पोजीशन का आता है, यानी हाइट आता है। तो सेकंड नंबर वाला फार्मूला है एच बराबर U T plus half G T square, ठीक। अच्छा, ये एक चीज ध्यान दीजिएगा कि ये जब हम बॉल को ऊपर फेंक रहे हैं ना तो जी बराबर क्या हो जाएगा, माइनस जी लेंगे। क्यों? क्योंकि जब ऊपर जा रहे हैं तो न-, अन-, मतलब कि ग्रेविटी के अगेंस्ट जा रहे हैं, नीचे से ऊपर जा रहे हैं तो ग्रेविटी हमको नीचे खींच रही है। तो क्या हो जाएगा, एच बराबर यू कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी इंटू थ्री माइनस, हमने बताया था कि यहाँ प्लस माइनस कुछ भी लगा सकते हैं, वो डिपेंड करेगा जी पे। माइनस हाफ जी की वैल्यू कितनी होती है, टेन इंटू टी का स्क्वायर, यानी तीन का स्क्वायर नौ, ठीक। इसको काट देंगे कितना हो जाएगा, पाँच नौ पच्चीस पैंतालीस, तो ये कितना हो जाएगा सिक्सटी माइनस फोर्टी फाइव, यानी कि फिफ्टीन मीटर। यानी तीन सेकंड बाद ये जो बॉल है हमारी ये पंद्रह मीटर पे होगी। अगर मान लीजिए इसकी टोटल हाइट जो है बीस मीटर है, कुछ भी है, तो ये पंद्रह मीटर पर कहीं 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 पाई जाएगी। कहाँ पे, यहाँ पे कहीं पे पाई जाएगी। अब इसी में देख लेते हैं कि अगर मान लो बोल दिया जाए कि जो पोजीशन बताओ चार सेकंड के बाद में, कब, टी बराबर चार सेकंड पे, ठीक, टी बराबर फोर सेकंड पे हम देख लेते हैं क्या आता है कि एच बराबर हो जाएगा यू तो ट्वेंटी है into four minus half into ten into चार का वर्ग सोलह, ठीक। तो कितना हो जाएगा बीस सौ को अस्सी माइनस ये कितना हो जाएगा पाँच, सोलह पंचे अस्सी, यानी जीरो, यानी कि चार सेकंड बाद जो है वो बॉल फिर वहीं ग्राउंड पे आके पहुँच जाएगी। अब आप ये पूछेंगे कि चार सेकंड बाद बॉल ग्राउंड पे ही है, मतलब बॉल को फेंका ही नहीं गया था क्या? नहीं, ऐसा नहीं है, बॉल को फेंका गया था, ये यहाँ से यहाँ तक अपने मैक्सिमम हाइट कवर की जहाँ तक जा सकती थी, फिर वहाँ से ये वापस आके चार सेकंड बाद वहीं पे पहुँच गई है जहाँ से हमने इसको फेंका था, ठीक। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि if a ball is projected vertically upward from top of a tower. अब इसमें ध्यान देना है कि जो बॉल फेंका जा रहा है ना वो ग्राउंड से नहीं है, यहाँ से नहीं है, वो टॉप ऑफ द टावर यानी कि यहाँ से फेंका जा रहा है, ठीक, यहाँ से ये बॉल फेंकी जा रही है। ऑफ हाइट एच, यानी कि इसकी हाइट एच है, with a velocity of ten metre per second, यानी कि यहाँ पे हमने इसको ऊपर की तरफ ऐसे फेंक दिया, कैसे ऐसे फेंक दिया, किसकी वेलोसिटी से, टेन मीटर पर सेकंड से, ठीक। Ball strike the ground after six second, यानी कुछ समय बाद बाद यहाँ पे स्ट्राइक कर जाती है, यानी कि टच कर जाती है, कितने सेकंड बाद, छह सेकंड बाद। अब इसमें दो क्वेश्चन पूछा हुआ है कि what is the height of tower. सबसे पहले तो टावर की हाइट पूछा है और दूसरा क्या कह रहा है, what is the velocity of the ball when strike the ground, यानी कि जब वो यहाँ पहुँचता है तो उसमें वेलोसिटी क्या है और इसका हाइट क्या है। तो हम पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये क्या है, तो what is the height of. तो एक चीज़ आपको पता होगा, जब हम किसी भी बॉडी किसी चीज़ को ऊपर उछालते हैं तो कुछ समय बाद जाके वहाँ पे इस यहाँ पर रुक जाता है, ठीक, मतलब कुछ हाइट पर जाएगा फिर वहाँ से रुक जाएगा, फिर उसके बाद वहाँ से वापस नीचे की तरफ ग्रेविटी की तरफ आ जाएगा, ठीक। तो इसको हम दो तरह से भी कर सकते हैं।
कि पहले यहाँ से यहाँ तक का निकाल लें, फिर यहाँ से यहाँ तक का निकाल लें, पर हमें ऐसा नहीं करना है, हमें अपना वही एक ही फार्मूला लगाना है। कौन सा, हाइट वाला, क्या, एच बराबर U T plus half G T square. अब, अब, अब आप इसमें ये बताइए कि जो जी को हमें प्लस में लेना है कि माइनस में लेना है, क्या लेंगे हम, जी को हम यहाँ से ऊपर फेंक रहे हैं तो क्या लेंगे, माइनस में लेंगे। अभी आप कहेंगे सर यहाँ से यहाँ तक तो जी पॉजिटिव है, नहीं, हमको इनिशियल लेना है कि हम जब शुरू किए थे उस समय पे जी कैसा था, यानी कि जब मोशन उसका बॉडी का शुरू हुआ था तब जी कैसा था हमारा, तो यहाँ पे जी निगेटिव में लेंगे। क्या लिख देंगे, इनिशियल वेलोसिटी कितनी दी थी हमने, दस मीटर पर सेकंड, क्या दस इंटू टाइम कितना दिया था, छः माइनस हाफ इंटू जी की वैल्यू टेन इंटू टी की स्क्वायर कितना, छः का स्क्वायर छत्तीस, कट जाए कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। तो यहाँ कितना आ रहा है, दस साठ माइनस, जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, छः पंचे तीस और पाँच तीन पंद्रह तीन अठारह, एक सौ अस्सी। जब इसको घटाएंगे तो कितना जाएगा, माइनस का वन ट्वेंटी मीटर। अब ये डिस जो हाइट जो है माइनस में आ रही है, तो माइनस का मतलब ये थोड़ा ना है कि हाइट की दूरी जो है माइनस में होती है, दूरी कहीं माइनस में नहीं होती है। माइनस ये दर्शाता है कि हम जो रेफरेंस फ्रेम है, यानी कि जहां से हम उस बॉडी को थ्रो किए थे ऊपर, वहां से वो नीचे है। एक सौ बीस मीटर इस समय पे छः, छः सेकंड बाद कहाँ पे है, यहाँ पे है। एक सौ बीस मीटर उस पोजीशन से नीचे पे है। ये हाइट कितना आ जाएगा, वन ट्वेंटी मीटर। ये हमारा पहला आंसर आ गया, ठीक। अब दूसरा क्या पूछा है कि what is the velocity of the strike the ground. तो वेलोसिटी का हम कौन सा फार्मूला हमको पता है, हमको पता है फार्मूला नंबर वन क्या होता है, v बराबर u प्लस ए टी, ठीक, ये पता है, सॉरी जी टी। तो यहाँ पे g हमने क्या लेना है, निगेटिव में लेना है, तो यानी वेलोसिटी बराबर क्या हो जाएगा, इनिशियल वेलोसिटी कितना है, दस मीटर पर सेकंड माइनस जी की वैल्यू दस इंटू समय कितना हो जाएगा, कितना है हमारा समय, सा-, छः सेकंड, ठीक। तो हम सॉल्व कर लेंगे कितना आ जाएगा, दस माइनस साठ बराबर पचास माइनस पचास, यहाँ पर फिर भी माइनस आ रहा है। माइनस ये दर्शाता है कि जब हम फेंके थे ऊपर, ऊपर की तरफ वेलोसिटी दी थी तो उसको हम पॉजिटिव लिए, और जब हम नीचे आ रहा है तो वो वेलोसिटी हमारा क्या है, निगेटिव है, यानी कि इसका डायरेक्शन जो है नीचे की साइड है। हम फेंके थे किधर, ऊपर की साइड, बस माइनस हमारा यही दर्शा रहा है, ठीक।